अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात Zulekhaskitchen से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से चिकन शेज़वान hakka noodles, जिसे आप चिकन शेज़वान चाउमीन भी कह सकते हैं। बहुत ही घर पर झटपट आसानी से घर के हाजिर मसालों से बाजार से बेहतर घर पर बन जाएंगे। वैसे बहुत सारी मैंने indo chinese recipes मेरे चैनल पर अपलोड की है, आप लोग के लिए पूरा प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। ये देखिए मैं तो खा रही हूँ बढ़िया से मज़े से और बहुत ही डिलीशियस है, बहुत ही मज़ेदार है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से extra ordinary Schezwan hakka noodles यानी कि चाउमीन बनाते हैं। चलिए, ये तकरीबन पाव किलो चिकन बोनलेस है, थाई पोर्शन है, चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से धो के नितारने छन्नी के ऊपर मैंने साइड पर रख दिया था। वैसे इसके मैंने मीडियम पीसेस किए, इसे एक बाउल में डाल दीजिए। इसमें डाल दीजिए नमक स्वाद अनुसार, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर। इसमें मैं डाल देती हूँ एक छोटा चाय का चम्मच लाइट सोया सॉस, एक छोटा चाय का चम्मच रेड चिली सॉस, आधा छोटा चाय का चम्मच लाल मिर्चों का पाउडर, कश्मीरी वाला है, आपने नहीं डालना तो आप स्किप भी कर सकते हैं। आधा छोटा चाय का चम्मच विनेगर, एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, बहुत अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट करने के लिए आधे घंटे के लिए फ्रिज में ढक कर रख दीजिए। आप चाहें तो बाहर भी रख सकते हैं अगर क्लाइमेट बेटर हो तो। एक पतीली के अंदर पानी डाल दीजिए, उसके अंदर दो तीन टेबलस्पून जितना तेल डालें, नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिए। मैं यहाँ एक छोटा चाय का चम्मच डाल रही हूँ। अच्छा, मेरे पास 500 ग्राम का पूरा पैकेट ही है नूडल्स का, तो उसमें से मैंने 280 ग्राम लिए हैं। अब आप चाहें तो 300 ग्राम तक ले सकते हैं। अब आप बोलेंगे कि आपके पास मिज़ान प्रॉपर है नहीं तो क्या करें? जो नॉर्मल पैकेट मिलती है ना, वो एक पैकेट 140 ग्राम्स की होती है, तो आप दो पैकेट ले लीजिए। चलिए, अच्छा बॉईल हो जाए पानी तो ये आप हमारे जो नूडल्स हैं ये डाल दीजिए 280 ग्राम, यानी कि दो पैकेट आपके पास हो तो दोनों डाल दीजिए। और क्विकली उसी समय इस तरीके से कांटे या चम्मच की मदद से उन्हें सेपरेट करते जाएं ऐसे, सो that separate होंगे तो बेटर तरीके से पकेंगे उसी समय। और इसे फास्ट आंच पर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक ये हल्के से, हल्का सा हमें ऐसा पकाना है कि कच्चे रहे, हल्के से, ज़्यादा ओवर कुक्ड नहीं करना है, ठीक है। अब ये हो चुके हैं, आपने देखा, मैंने तोड़ के देखा है, तो मैं यहाँ चूल्हा कर देती हूँ बंद। और इसे मैंने क्विकली नितार कर छन्नी के ऊपर रख दिया और उसके ऊपर क्विकली उसी समय आप ठंडा ठंडा पानी डाल दीजिए। सो that ये ठंडा पानी डालने का मतलब ये है कि जो प्रोसेस है इसका कुकिंग का, ये हम बंद कर रहे हैं। फिर वो क्या होता है ना, जब गर्म यहाँ पर छन्नी के ऊपर रहेंगे तो वो तब भी पकते रहेंगे, तो वो सॉगी हो जाएंगे। चलिए अब हम क्या करते हैं, इसे अच्छा नितर जाने दीजिए छन्नी के ऊपर। उसके बाद है ना, प्लेट है ना, उसके ऊपर डाल दीजिए और थोड़ा सा खुला ऐसा छोड़कर इसे तकरीबन 4-5 मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिए। जब 4-5 मिनट हो जाए और आप देखें कि अच्छे ठंडे हो रहे हैं तो उसमें डाल दीजिए तेल। तेल डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए।
तो आप देख सकते हैं कि कैसे बढ़िया से खुले-खुले से हमारे नूडल्स बने हैं और बिल्कुल भी चिपक-चिपक नहीं हुए हैं। तो मैं इन्हें साइड पर रख देती हूँ। ये थोड़ी सी सब्जियां मैंने काट ली हैं। यहाँ पर मैंने जो लाल और हरी शिमला मिर्च है उससे पतला-पतला लंबा-लंबा काटा है। एक थी मीडियम साइज़ की तो मैंने वो ले ली है और दो प्याज को मैंने मीडियम साइज़ की थी उसे लंबा-लंबा काटा है। स्प्रिंग ऑनियंस यानी कि हरी प्याज की पत्ती की जो प्याज आती है उसे भी आपने देख सकते हैं। साइड पर मैंने चार पांच को ऐसा लंबा-लंबा करके पतला-पतला काट के रखा है। जैसा आपको काटना है वैसा भी काट सकते हैं। तो वो प्याज है हरी प्याज की पत्ती की और वो जो स्प्रिंग ऑनियंस की ग्रीन पत्तियां होती है उसको भी मैंने बारीक काट कर रखा है। तो ये सारी सब्जियां हैं, इन्हें मैं साइड पर रख देती हूँ। अब आधा घंटा हो चुका है मैरिनेट होके चिकन को, तो उसके अंदर मैं एक अंडा फोड़ कर डाल देती हूँ। एक टेबल स्पून मैदा और दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर यानी कि कॉर्नस्टार्च डाल दीजिए और बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब एक कढ़ाई के अंदर तेल गरम पर रख दीजिए। अच्छा गरम हो जाए तो मीडियम आंच करके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये जो हमारे चिकन के पीसेस हैं ये डालते जाएं। फ्यू एट अ टाइम डालें, बहुत ज़्यादा ओवर क्राउडेड ना कर दें, एक दूसरे में चिटकेंगे तो बराबर से पकेंगे भी नहीं। और इसे तकरीबन आप पहले एक मिनट तक तो ऐसे ही पकने दीजिए मीडियम आंच पर। जब एक मिनट हो जाए तो पलट दीजिए और इसी तरीके से उलट-पलट करते हुए मीडियम आंच पर तकरीबन पाँच से सात मिनट के दरमियान तक पका लीजिए। छः सात मिनट तक आप पकाएंगे ना तो अंदर से पक जाएंगे और बाहर से लाइट गोल्डन ब्राउन की कवरिंग भी आ जाएगी। तो जब लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए और छः सात मिनट हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर मैं छन्नी के ऊपर डाल देती हूँ। आप चाहें तो टिश्यू पेपर के ऊपर भी डाल सकते हैं। टिश्यू पेपर के ऊपर सौगे हो जाते हैं, इसके लिए मैं नहीं डालती हूँ। इसी तरीके से सारे बैचेस में फ्राई कर लीजिए। चलिए मैंने सारे बैचेस में फ्राई कर लिया और बढ़िया से बन गए हैं। अब मैं एक और प्रिपरेशन कर लेती हूँ। यहाँ पर मैंने एक प्याले के अंदर दो अंडे और थोड़ा सा नमक काली मिर्च को डालकर फेंट लिया है। और अब इसकी कढ़ाई के अंदर मैं थोड़ा सा असली घी डालती हूँ, आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं। और जब पिघल जाए तो ये अंडा है ये डाल दीजिए और इसे स्क्रैम्बल्ड एग की तरह बनाकर इसे पक जाए तो साइड पर रख दीजिए ऐसे। तो ये लगभग सारी प्रिपरेशन हो गई है हमारे शेजवान hakka noodles बनाने के लिए। तो अब हम असेंबल करेंगे यानी कि कढ़ाई के अंदर उसे बघार देंगे। बट उससे पहले सबसे पहले तो मैं क्या कर रही हूँ, वो जो चिकन पीसेस जो मैंने साइड पर रखे थे, जो फ्राई किए थे पकोड़े जिसे आप कह सकते हो, उसे मैं पहले तो पीसेस कर लेती हूँ, एक के तीन तीन चार चार या दो जैसे भी समझ में आए। ये आपने बहुत बार देखा होगा कि रेस्टोरेंट्स के अंदर इसी तरीके से आपको छोटे-छोटे पीस फ्राई करे हुए चिकन के दिखते हैं, चाहे वो शेजवान hakka noodles हो या फिर शेजवान या फ्राइड राइस के अंदर हो। बहुत बार मैंने तो नोटिस किया है। अच्छा, मैंने है ना कलर नहीं डाला है, फूड कलर मैंने हमेशा मैंने नोटिस किया है वो थोड़े से रेड फूड कलर वाले होते हैं, तो आप चाहें तो रेड फूड कलर आप फ्राइंग के पहले डाल सकते हैं। चलिए ये मेरे सारे बन चुके हैं, मैं इसे साइड पर रख देती हूँ। अब सेम वही कढ़ाई के अंदर तेल ले लीजिए, तेल वही लीजिए जिसमें आपने चिकन को फ्राई किया था।
जब तेल गरम हो जाए तो एक टेबलस्पून जितना बारीक कटा हुआ लहसुन भी डाल दीजिए और इसे बार-बार चलाते हुए एक मिनट तक फ्राई कर लीजिए। जब एक मिनट हो जाए तो सब्जियां हमने जो साइड पर रखी है वो सारी डाल दीजिए और उसे तकरीबन 10-20 सेकंड के लिए फ्राई कीजिए। फास्ट आंच पर या फिर मीडियम आंच पर बार-बार चलाते रहिएगा। तो मैं यूजुअली 20-30 सेकंड ही रखती हूँ क्योंकि मुझे कच्ची पक्की सब्जियाँ अच्छी लगती है। आप चाहें तो ज़्यादा समय के लिए रख सकते हैं, लेकिन बार-बार चलाते रहिएगा। तकरीबन समझिए ना 20-30 सेकंड हो गए हैं तो चूल्हे को मैंने कर दिया स्लो आंच और यहाँ पर मैं सॉसेस डाल देती हूँ। तो ये सॉसेस हैं तकरीबन 2 टेबलस्पून जितना सोया सॉस, दो छोटे चाय के चम्मच टमाटर सॉस, दो छोटे चाय के चम्मच रेड चिली सॉस, एक छोटा चाय का चम्मच विनेगर और दो टेबलस्पून या आपके हिसाब से जितना आप डालना चाहें Schezwan chutney. आप चाहें तो बाज़ार की भी ले सकते हैं, वैसे मैंने जो बनाई है घर की है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। बहुत ही मज़ेदार और बहुत अच्छी बनती है, ज़रूर बनाइएगा। चुटकी भर नमक डाल दीजिए और थोड़ा सा काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए। वैसे काली मिर्च है ना वो तकरीबन आधा छोटा चाय का चम्मच मैंने निकाल कर रखी है, उसी में से ही डाली है। थोड़ा सा रेड फूड कलर मैं तंदूरी वाला डाल रही हूँ, आप नहीं डालना चाहते तो मत डालिएगा, ये ऑप्शनल है। अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ तकरीबन पहले तो ये जो हमारे अंडे जो फ्राई करे हुए थे स्क्रैम्बल्ड एग्स, ये डाल दीजिए और ये जो चिकन पीसेस है ये भी सारे डाल दीजिए इसके अंदर। और हमारा जो hakka noodles हमने बॉईल करके रखा है जिसे आप चाउमीन कहते हैं वो सारा डाल दीजिए इसके अंदर। थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिए और जो मैंने काली मिर्ची का पाउडर आधा छोटा चाय का चम्मच निकाल के रखा था वो सारा डाल देती हूँ। अब इसे आप मीडियम आंच या फास्ट आंच कर दीजिए और टॉस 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 ही करना है आपको। बहुत अच्छे से टॉस कर लीजिए कि बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। अब यहाँ पर मैंने ये इसका जो टेस्ट जो स्वाद है वो हमारे मतलब मेरे घर के हिसाब से रखा है। अब अगर आपको चाहिए कि ज़्यादा स्पाइसी हो तो आप Schezwan chutney डाल दीजिए या चिली सॉस डाल दीजिए। आपको थोड़ा सा बैलेंस करना हो टेस्ट को तो टमाटर सॉस एडजस्ट कर लीजिए। तो वो सारा खटास अगर आपको और ज़्यादा चाहिए तो जो विनेगर आता है वो भी एक्स्ट्रा डाल दीजिए। चलिए ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है तो अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ स्प्रिंग ऑनियंस के पत्ते डाल देती हूँ और इसे गर्मा गर्म सर्व करती हूँ एक प्याले के अंदर। स्पाइस अपने स्वाद अनुसार डालिएगा इस रेसिपी के अंदर। वेजिटेबल्स अगर आपको कोई आपके हिसाब से डालनी है तो आप वो डाल सकते हैं। आप चाहें तो तीनों टाइप की शिमला मिर्च डालें, आप चाहें तो सिर्फ हरी वाली डालें। अच्छा, अभी यहाँ पर ना आपको ग्रेवी भी अगर चाहिए तो मैंने सिजलर के अंदर एक ग्रेवी बनाई थी, इसके साथ बहुत अच्छे से जाएगी चिकन की, तो वो मैं लिंक आपको डाल देती हूँ डिस्क्रिप्शन के अंदर, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। और मैं थोड़े से नूडल्स लेके बढ़िया से मज़ेदार से निकाल कर एंजॉय कर रही हूँ और बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी बने थे। इनफैक्ट बाज़ार से बेहतर बने थे और एकदम दिखने में तो लग ही रहे थे कि बाज़ार से आए हैं। तो ज़रूर बनाएं और एंजॉय करिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाए तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।